सो गाइज, Government की ओर से फ्री शौचालय योजना का लाभ अभी तक आप लोग को नहीं मिला है तो इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखें। 2023 में फ्री शौचालय योजना का आप लोग लाभ किस तरह से लेंगे, ऑनलाइन किस तरह से करेंगे और ऑनलाइन करने के बाद जब हम लोग का फॉर्म जो है अप्रूव्ड हो जाता है, यानी कि सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, तो कितना अमाउंट दिया जाता है, यानी कि कितना सहायता राशि दिया जाता है Government की ओर से, आज की इस वीडियो में हम लोग स्टेप बाय स्टेप जानने वाले हैं। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहें। साथ ही दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आप लोग Swachh Bharat Mission Gramin के इस पोर्टल पे आ जाएंगे। मैंने इस पोर्टल का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है, आप वहां से क्लिक करके इस पोर्टल पे विजिट कर सकते हैं। इस पोर्टल में आने के बाद ऊपर में आप लोग देख रहे होंगे सिटीजन कॉर्नर, यहाँ पे कर्सर को लेकर के आना है एंड यहाँ पे सेकंड में जो है आप लोग को application form for I H H L जो है एक ऑप्शन मिल जाता है, तो इस पर क्लिक कर लेना है। अब आप लोग के सामने Swachh Bharat Mission Gramin phase two का जो है पेज खुल जाता है। तो यहाँ पे जो है पहले से ही लॉगिन पेज खुला हुआ रहता है। तो आप लोग यदि रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो यहाँ पे आप लोग को ऊपर में ऑप्शन मिल जाता है सिटीजन रजिस्ट्रेशन, इस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे आप लोग रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो फर्स्ट वाले कॉलम में आप लोग अपने मोबाइल नंबर को इंटर कर लेंगे। उसके बाद आप लोग का नेम क्या है वो उस नेम को यहाँ पे भर लेना है। आप लोग यहाँ पे जेंडर को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आप लोग यहाँ पे एड्रेस में फुल एड्रेस को लिख लेना है एंड यहाँ पे नेक्स्ट में आप लोग अपने स्टेट के नेम को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा को फिल कर लेना है, then submit वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। सबमिट करने के बाद आप लोग का रजिस्ट्रेशन जो है यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। अब आप लोग ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। ओके करने के बाद आप लोग के सामने जो है साइनिंग का पेज खुल जाता है। तो फर्स्ट वाले कॉलम में आप लोग अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को इंटर कर लेंगे। उसके बाद गेट ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। अब आप लोग के मोबाइल नंबर पे यानी कि रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी संख्या भेजा गया होगा, यानी कि वन टाइम पासवर्ड सेंड किया गया होगा, तो उसको यहाँ पे फिल कर लेना है। Then यहाँ पे कैप्चा जिस टाइप का लिखा हुआ है उसी तरह यहाँ पे भर लेना है एंड साइनिंग वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। साइनिंग हो जाने के बाद यहाँ पे आप लोग डिस्प्ले पे देखेंगे कि आप लोग का सारा डिटेल्स जो है यहाँ पे आ जाता है, यानी कि रजिस्ट्रेशन करने के टाइम पे जो भी डिटेल्स आप लोगों ने दिया था वो यहाँ पे शो हो जाता है।
अब यहाँ पे स्वच्छ भारत मिशन योजना का लाभ लेने के लिए जो है, यानी कि आप लोग आवेदन किस तरह से करेंगे, तो आवेदन करने के लिए ऊपर में आप लोग जो मेनू बार देख रहे हैं उस पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आप लोग को न्यू एप्लीकेशन का जो है एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। तो अब आप लोग के सामने एक पॉपअप आ जाता है, तो साइड में कहीं पे क्लिक कर लेना है, यानी कि इस पॉपअप को जो है हटा लेना है। यहाँ पे आप लोग फर्स्ट में देखेंगे कि आप लोग का स्टेट का नेम जो है ऑटोमेटिक सिलेक्ट रहता है। अब आप लोग यहाँ पे सेकंड में डिस्ट्रिक्ट के नेम को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद ब्लॉक के नेम को सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट में यहाँ पे आप लोग पंचायत के नेम को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आप लोग का विलेज का नेम क्या है उस विलेज के नेम को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। एंड यहाँ पे आपको मिल जाता है हैबिटेशन नेम, तो आप लोग का निवास स्थान क्या है, यानी कि आप लोगों ने जो गांव को यहाँ पे सेलेक्ट करा है उस गांव में और भी टोला होगा, तो उस टोला के नेम को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे सेक्शन बी में देख रहे होंगे name of the applicant as per Aadhaar card, यानी कि आधार कार्ड में जिस टाइप का नेम लिखा हुआ है उसी तरह यहाँ पे नेम इंटर कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे आप लोग आधार नंबर को इंटर कर लेंगे एंड उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। अब यहाँ पे रेड कलर में आप लोग देख रहे होंगे I am giving my consent, तो यहाँ पे आपको एक बॉक्स नज़र आ रहा होगा, इस पर टिक कर लेना है। Then यहाँ पे वेरीफाई आधार नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। अब आप लोग का आधार कार्ड वेरीफाई हो जाता है। आधार कार्ड वेरीफाई हो जाने के बाद यहाँ पे फर्स्ट वाले कॉलम में आप अपने पति का नेम या फिर पिताजी के नेम को इंटर कर लेंगे। नेक्स्ट में यहाँ पे जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कैटेगरी में आपका एपीएल कार्ड है कि बीपीएल कार्ड है उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। नेक्स्ट में यहाँ पे सब कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आप लोग मोबाइल नंबर को भर लेंगे। नेक्स्ट में यहाँ ईमेल आईडी को इंटर कर लेना है। ईमेल आईडी भर लेने के बाद नीचे जो है आप लोग को एड्रेस का एक ऑप्शन मिल जाता है, तो इस वाले बॉक्स में जो है आप लोग अपने फुल एड्रेस को इंटर कर लेंगे। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाएंगे। नीचे यहाँ पे सेक्शन सी में देख रहे होंगे कि आप लोगों से जो है बैंक अकाउंट का जो है डिटेल्स मांगा जाता है, यानी कि आप लोग जो भी बैंक अकाउंट यहाँ पे दे रहे हैं उसी में जो है आपको अमाउंट भेजा जाएगा जब सारा अप्रूवल मिल जाएगा तब, यानी कि अकाउंट नंबर के सारे डिटेल्स को फिल कर लेना है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोग अपने बैंक के आईएफएससी कोड को इंटर कर लेंगे। आईएफएससी कोड इंटर करने के बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि ऑटोमेटिक जो है आप लोग का ब्रांच वगैरह जो है यहाँ पे ऑटोमेटिक शो हो जाता है। साथ में बैंक का एड्रेस क्या है वो भी यहाँ पे आप लोग को देखने को मिल जाता है। अब आप लोग नीचे यहाँ पे जो है अपने अकाउंट नंबर को इंटर कर लेंगे एंड उसके बाद नेक्स्ट में कंफर्म अकाउंट नंबर को इंटर कर लेना है। नीचे यहाँ पे देख रहे होंगे scan first page of passbook, तो यहाँ पे अपने पासबुक को जो है स्कैन करके अपलोड कर लेना है। चूज फाइल में जैसे ही क्लिक करेंगे आप लोग को जो है आपके फाइल में रिडायरेक्ट कर देता है। तो यहाँ से जो है आप अपने पासबुक को सिलेक्ट कर लेंगे। तो पासबुक अपलोड हो जाने के बाद आप लोग स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाएंगे। नीचे यहाँ पे आप लोग को जो है अप्लाई का जो एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है।
अब आप लोग देखेंगे कि स्वच्छ भारत मिशन में जो है ग्रामीण के लिए जो है फ्री शौचालय के लिए जो है आप, आप लोग का जो है एप्लीकेशन सबमिटेड हो जाता है। यहाँ पे आप लोग को एप्लीकेशन नंबर मिल जाता है। इस एप्लीकेशन नंबर को जो है आप लोग कहीं पे नोट करके रख लेंगे ताकि बाद में जो है आप लोग स्टेटस चेक कर सकें कि आप लोग का आवेदन अप्रूव हुआ है या नहीं हुआ है। सबमिट करने के बाद आप लोग यदि अपना स्टेटस जो है चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऊपर में जो आप लोग को मेनू बार मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट में यहाँ पे व्यू एप्लीकेशन का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पे देखेंगे कि आप लोग का यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर वगैरह हो गया, आप लोगों ने ऑनलाइन आवेदन कब करा है, ये सब डेट जो है यहाँ देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे देख रहे हैं ट्रैक स्टेटस का एक ऑप्शन मिल जाता है, तो इस पर क्लिक कर लेना है। अब आप लोग देखेंगे कि आप लोग के सामने जो है स्टेटस शो हो जाता है। तो यहाँ पे फ्री शौचालय योजना में अप्रूव होने के लिए कम से कम यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि टोटल चार स्टेप कंप्लीट होता है, तब जो है गवर्नमेंट की ओर से आपके बैंक अकाउंट में बारह हज़ार रुपये की जो है सहायता राशि दिया जाता है, वो भी शौचालय बनाने के लिए। अब आप लोग सारे प्रोसेस को जो है अप्रूव्ड होने दे लेंगे, यानी कि कुछ दिनों का वेट कर लेंगे। कुछ दिनों के बाद जो है आपके अकाउंट में जो है पैसा ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो I hope आज की इस वीडियो में आप लोग को पता चल गया होगा कि स्वच्छ भारत मिशन योजना के तहत जो है किस तरह से शौचालय के लिए ऑनलाइन आवेदन किया जाता है। तो वीडियो यदि आप लोग के लिए हेल्पफुल हुआ तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अब हम लोग मिलते हैं इसी तरह का न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।